अपने दर्शुकों को बता दे कि आज कॉंग्रेस की केंदे चुनाओं समीधी की बैठक होनी है और बैठक में अमेठी और राइवरिली लोगसबा सीटों पर उमिदवारों के नाम पर फैसला हो सकता है। अपने लोगसबा अमेठी चेत्र में चुनाओं पर प्रचार कर रही है तो बहीं दूसरी तरफ कॉंग्रेस कारेकरताओं को भरोसा है कि तीसरी बार राहूल गांधी और समीधी रानी अमेठी लोगसबा सीट से आमने सामने होंगे। कॉंग्रेस सुक्रो की वाने तो वाइनाट लोगसबा सीट पर चुनाओं खत्म होने के बार राहूल गांधी अमेठी की तरफ रोक कर सकते हैं। क्या राहूल गांधी फिर अमेठी से लड़ेंगे चुनाओं। क्या अमेठी का दंगल फिर स्मृती इनानी वर्सिस राहूल गांधी होगा। क्या किसरी बार अमेठी लोगसबा सीट पर स्मृती इरानी और राहूल गांधी आमने सामने होंगे। क्या राहूल गांधी अपने बरंपरकत सीट अमेठी से लोगसबा चुनाओं लड़ेंगे। ये सवाल हर किसी के जहन में है। 2019 में राहूल गांधी को चुनावी पटकरी देने के बाद एक बार फिर 2024 के लोगसबा चुनाओं में केंडरी मंत्री स्मृती इरानी गाउं गाउं में जाकर सभाएं कर रही है। और राहूल गांधी पर करारा वार कर रही है। आज अगर हम गांधी परिवार से कहें मुसाफिर काना कहा हैं और मटियारी जी का गाउं कहा हैं बता पाएंगे। अगर आज हम कांग्रेश के जिन्दी के नेताओं से कहें ये बताओ भिटवा कहा हैं भादर कहा हैं बता पाएंगे। पूरी अमेथी लोगसभाद छेत्र में एक लाख चौधा हजार गरीबूं के घर बने हैं पात साल में जिसमें इसे दो साल करूना का था मतलब काम करने के लिए मेरे पास तीन साल था कांग्रेस पार्टी 15 साल लापता सानसद के माध्यम से दस हजार घर भी बनाए थी क्या हम तीन साल में एक लाग चौदा हजार घर बनवाए हैं इस बार भी स्मृति रानी गाउं गाउं जाकर छोटी-छोटी सभाई कर रही है और इन सभाव में गाउं की महिलाई जादतर स्मृति रानी को सुनने के लिए आ रही है स्मृति रानी लगातार अपने लोगसभा छेतर में गूम रही है और रोजाना एक दर्जन से जादा छोटी-छोटी जन सभाई कर रही है मैं आपको तस्वीर दिखाने जा रहा हूँ स्मृति रानी इस वक्त स्टेज पर है और वो लगातार सहगड के महिलाओं से पुर्सों से लगातार वो संपर्क कर रही है सीधे कनेक्शन स्कापिट कर रही है और जब स्मृति रानी 2014 पर चुनाओ आ रही थी तब वो अमेठी छोड़के नहीं गे थी जिसके वज़े से 2019 में स्मृति रानी ने राहूल गांधी को 55,000 से ज्यादा वोटों सहरा दिया था न्यूज एटीन इंडिया की टीम अमेठी के कई इलाके गई और लोगों की राय जाने की उनकी नजर में बहतर कौन है स्मृति रानी या राहूल गांधी 2019 में स्मृति रानी ने जैसे ही अमेठी से राहूल गांधी को चुनाव में शिकस दी उसके बाद स्मृति रानी समझ गई कि अगर अमेठी में बने रहना है तो लोगों की बीच ही रहना पड़ेगा जिन महिलाओं से स्मृति रानी ने मुलाकात की उन महिलाओं से न्यूजेट इंडिया ने भी बात की कॉंग्रेस सूत्र बताते हैं कि वाइनाट का चुनाव खत्म होने के बाद राहूल गांधी अमेठी की तरफ रुक करेंगे और यही वज़ा है कि अमेठी की कॉंग्रेस कारेकरताओं ने सबसे पहले राहूल गांधी की घर की सापसफाई करवा दी वैसे अमेठी की कारेकरताओं को अमीद है कि राहूल गांधी जरूर अमेठी से चुनावी परचा भरेंगे दूसरी तरफ कॉंग्रेस के कारेकरता लगटा डोर टो डोर घूम रहे हैं और कॉंग्रेस के मेनिफेस्टो को अमेठी के लोगों को समझा रहे हैं कॉंग्रेस के जो कारेकरता है वो कॉंग्रेस के जो मैनिफेस्टो है उसे लेकर डोर टू डोर जा रहे हैं और पूरी तरीके से तयार है यह ज़रा पूरा मैनिफेस्टो दिखाईए कॉंग्रेस का गैरेंटी कार्ड दिखाईए यह देखिए यह ज़रा इसको सीधा करके दि चुनाव लड़ेंगे या नहीं ये तो जल्दी साफ हो जाएगा लेकिन सौबात की एक बात अमेटी में स्मृती इरानी का पढ़ना भारी दिख रहा है टोक कोतवाली थाना चेत्र की एक दुलहन शादी से महज एक दिन पहले अपने घर से गायब हो गई इसका पता लगने के बाद परिजन और आसपास की लोगों ने इधरोध तलाशा युवती की नहीं मिले पर वो कोतवाली पहुँचे हंगामा खड़ा किया रोड तक जाम कर दिया मामने की गंभीरता को देखते हुए तीन थानों की पुलिस के साथ अतिरिक पुलिस दापता दैनात कर दिया गया पुलिस और प्रभुत लोगों ने हंगामा कर रहे लोगों को समझा कर थाने से बाहर हटाया लेकिन आक्रोशित परिजनों के साथ समाज के लोगों ने पाज बत्ती के बाद जाम लगा दिया परिजनों का कहना है कि आरोपी यूवक उनकी लड़की को बहला फुस्पला कर ले गया शनिवार को लड़की की शादी होनी है